बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। आज हम बात करने वाले हैं bsc 3rd year वालों के लिए botany का 1st paper है और हम बात करेंगे 2023 के इंप्रूवमेंट एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन। मैं आपसे वादा करता हूं एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। आपसे वादा करता हूं कि 85% प्लस यहीं से देखने को मिलेगा, कोई भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है जब तक कि Suraj raj जिंदा है, Paper Hacker जिंदा है, आपको फेल नहीं होने दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों को शेयर कर देना है। चलो स्टार्टिंग करते हैं इस वीडियो को, और जो जो क्वेश्चन मैं आपको अपने बुक नोट्स गैस पेपर पर टिक लगा सकते हैं वही क्वेश्चन को तैयार करना है, बाकी कुछ एक्स्ट्रा देखने की आपको जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो स्टार्टिंग करते हैं वीडियोस को। देखिए छात्रों, आज हम बात करेंगे गेहूं और चावल व गन्ना की उत्पत्ति। देखिए botany के पेपर में हमें कौन-कौन से क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। देखिए मैं आपको यहां बता दूं, लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन में उसका नाम बताता रहूंगा, साथ ही साथ ये कौन सा लॉन्ग क्वेश्चन है कौन सा शॉर्ट में आपको याद करना है। साथ ही साथ आपके बुक नोट्स गैस पेपर में यदि लॉन्ग में दे रखो तो लॉन्ग में याद कर लेना, शॉर्ट में दे रखो तो शॉर्ट में याद कर लेना। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन है गेहूं, चावल और गन्ना। देखो गन्ना, चावल और जो गेहूं आप देख रहे हैं इसकी खेती कैसे की जाती है, उसका उपयोग कहां होता है। आपको पता है गेहूं कहां उपयोग करते हैं, कृषि कैसे होगी, उसकी खेती कैसे होगी, उत्पन्न कैसे होता है गेहूं, चावल, गन्ना, और उसका उपयोग, उपयोग कैसे करेंगे, वो चीज आपको यहां देखना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन लॉन्ग में फंसता है और ये क्वेश्चन एक आएगा आपसे पूछेगा कि गेहूं की उत्पत्ति कैसे होती है या फिर चावल की उत्पत्ति कैसे होती है, उपयोग बताइएगा, गन्ने की खेती कैसे की जाती है, उपयोग बताइए। तो ये आपको एक एक क्वेश्चन बनेगा, लेकिन यहां से ये तीन चीजों के बारे में आपको देखना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सह संबंध का अर्थ क्या होता है। सह संबंध का अर्थ क्या होता है, अब इस क्वेश्चन को देखेंगे, ये क्वेश्चन शॉर्ट में बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों के संरक्षण पर एक निबंध लिखिए, मतलब कोई प्लांट है, कोई पौधा है, उसको कटने से रोकने के लिए आप क्या-क्या करेंगे, तो उस पर एक निबंध आता है, आप ये याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अफीम, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन शॉर्ट बनेगा, निबंध जो पूछेगा वो लॉन्ग में बनेगा, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है काई वर्ग परीक्षण क्या होता है, ये शॉर्ट में बनेगा। मोड, जो मोड होता है बहुलक उसे बोलते हैं, इसको ये शॉर्ट में बनेगा। ठीक है, परागकण आकार की क्या होती है, ये भी शॉर्ट में आपको देखने को मिलता है। नीचे हम बात जाते हैं तो यहां कह रहे हैं मसाले वाले पौधों का वर्णन करना है, ये भी क्वेश्चन आपका शॉर्ट में बनता है। ठीक है, औषधीय पौधों का वर्णन करना है, ये भी आपका शॉर्ट बनेगा छात्रों, इसको भी आपको याद कर लेना है। हॉर्स स्पोर्ट क्या होता है, ये भी आपका शॉर्ट बनेगा। ठीक है, जैविक महत्व बताना है, दालों के जैविक महत्वों के बारे में याद कर लेना, ये भी क्वेश्चन आपका शॉर्ट में देखने को मिलेगा। वहीं आपसे बताऊं नारियल का तेल जो होता है उसका उपयोग कहाँ किया जाता है, ये भी शॉर्ट में होगा। उद्भव केंद्र क्या होता है, वहीं आपसे बद-, और ये निबंध आपको जो देखने को मिल रहा है, ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग में फंसेगा।
तेलों प्रदान करने वाले पौधे कौन कौन से होते हैं, ये आपका लॉन्ग में फंस सकता है, साथ ही साथ शॉर्ट में भी आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। पेय पदार्थ कौन कौन से हैं, जैसे कि आपको दो प्रकार के होते हैं, ये क्वेश्चन लॉन्ग में फंसेगा, जैसे कि पेय पदार्थ और अपेय पदार्थ, alcoholic beverage and non alcoholic beverage के बारे में। और रेशे क्या होते हैं, उसे प्रदान करने वाले पौधे कौन कौन से हैं, जूट, कपास, नारियल के बारे में याद कर लेना, ये क्वेश्चन लॉन्ग में फंसेगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। साथ ही उसके बाद में आपको राष्ट्रीय, जिसे हम नेशनल पार्क बोलते हैं, राष्ट्रीय उद्यान को आपको याद करना है। भारत में राष्ट्रीय उद्यान आठ से नौ राष्ट्रीय उद्यानों के बाद में याद कर लेना, ये क्वेश्चन शॉर्ट में फंसेगा, साथ ही साथ कभी-कभी लॉन्ग में भी आ जाता है। वहीं आपको बॉटनिकल गार्डन भी देखना है, बॉटनिकल गार्डन भी आपका शॉर्ट में फंस जाता है या फिर लॉन्ग में पूछ लेता है। वहीं आपको मध्य, मध्यिका, बहुलक के बारे में मैंने आपको बताया था, वो आपको याद करनी है, ये क्वेश्चन आपका बनेगा। फिट जीन बैंक का सिद्धांत के बारे में जो आता है, फिट जीन बैंक क्या होती है इसके बारे में आपको याद रखना है। मानक विचलन तीन प्रकार के होते हैं, आपको मैंने ऊपर बता रखे हैं, जैसे कि मध्य, बहुल, मध्य, मध्यिका और बहुलक के बारे में देखना है। और मानक विचलन is most important. Seed bank क्या होती है अब इसको देखेंगे। यहाँ कह रहा है, यहाँ इस क्वेश्चन को यदि देखा जाए, यहाँ कह रहा है कि फसलीय पौधों का घरेलू उपकरण, मतलब जो फसली पौधे होते हैं उसको घर में कैसे नई जाति का बनाया जा सकता है, पुनर्स्थान कैसे किया जाता है, वो आपको याद करना है। क्रॉस बैंक क्या होती है, अफीम मैं ऊपर बता चुका हूँ, पौधों का संरक्षण ऊपर बता चुका हूँ, ठीक है, पोलिनोलॉजी को छोड़ दीजिए। सतत विकास क्या होता है इसके बारे में आप याद करेंगे। लास्ट में एक क्वेश्चन है जिसे कहते हैं आंकड़ों का संग्रह एवं संश्लेषण, ये क्या होता है, संक्षेपण क्या होता है, ये आपका 2023 में आने वाले क्वेश्चन थे। आप इन क्वेश्चनों को याद करके पचासी परसेंट प्लस लाएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं एक भी क्वेश्चन एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you, take care.